Hello friends, welcome to Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग प्रतिशत निकालने के लिए सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो यहाँ पर पहला सवाल है पाँच सौ रुपया का बीस प्रतिशत। तो पाँच सौ रुपया का बीस प्रतिशत हमको निकालना है, कितना होगा? तो यहाँ से हम लोग इसको सोल्व करते हैं, ठीक है। तो देखिए पाँच सौ रुपया है यहाँ पर, तो पाँच सौ रुपया यहाँ पर हम लिख देंगे। और देखिए का मीन्स होता है गुणा, तो का यहाँ पर हम लोग लगा दिए गुणा का चिन्ह। और उसके बाद देखिए बीस है तो बीस, और प्रतिशत का मतलब होता है बटा में सौ, तो यहाँ पर बटा में सौ लिखे। अब यहाँ देखिए ऊपर में यहाँ पर देखिए दो जीरो और नीचे भी दो जीरो, तो ये दो जीरो से दो जीरो कट गया। अब यहाँ पर क्या बचा, ये बच गया पाँच रुपया और यहाँ पर गुणा और ये हो गया बीस। तो यहाँ पर पाँच का गुणा बीस में कर देंगे तो बीस पच्चीस सौ, तो ये हो गया सौ रुपया और यही हो गया हमारा आंसर। यानी कि पाँच सौ रुपया का बीस प्रतिशत हो गया सौ रुपया। अब हमारा दूसरा सवाल है एक हज़ार पचास रुपया का साठ प्रतिशत। तो यहाँ पर क्या करेंगे कि एक हज़ार पचास रुपया है तो एक हज़ार पचास रुपया लिखें, का मीन्स होता है गुणा, और फिर है साठ प्रतिशत, तो साठ और प्रतिशत का मतलब बटा में सौ। अब यहाँ देखिए ऊपर में एक जीरो और नीचे में एक जीरो कट गया, फिर यहाँ पर एक जीरो और यहाँ पर एक जीरो कट गया। तो यहाँ पर देखिए क्या बच गया, यहाँ बच गया एक सौ पाँच रुपया और इसको गुना कर देंगे छः में। तो चलिए गुना करते हैं, छः पच्चीस तीस का जीरो हाथ में तीन, और फिर दस छः के साठ, साठ और तीन तिरसठ, तो ये हो गया छः सौ तीस रुपया आंसर। तो इस तरह से एक हज़ार पचास रुपया का साठ प्रतिशत निकल गया छः सौ तीस रुपया। अब हमारा तीसरा सवाल है दो सौ अस्सी रुपया का पैंतीस प्रतिशत। तो यहाँ पर देखिए दो सौ अस्सी रुपया, तो दो सौ अस्सी रुपया लिख देंगे। का मीन्स होता है गुणा और पैंतीस प्रतिशत, तो पैंतीस है तो पैंतीस और प्रतिशत का मतलब बटा में सौ। तो अब यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कट गया। अब यहाँ पर पैंतीस का, यहाँ पर दस, यहाँ पैंतीस और यहाँ पर दस, तो इसको हम पाँच से काट सकते हैं। देखिए पाँच सते पैंतीस और पाँच दूनी दस, ये कट गया। अब फिर यहाँ पर देखिए दो से कट जाएगा अट्ठाईस, चौदह दूनी अट्ठाईस, तो इस तरह से यहाँ पर बच गया चौदह रुपया और फिर गुणा सात, तो यहाँ पर गुणा कर दीजिए चौदह सते अंठानवे रुपया, ये हो गया इसका आंसर।
अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है बारह सौ पचास रुपया का पैंसठ परसेंट, ठीक है। तो देखिए क्या करेंगे हम लोग, बारह सौ पचास है तो बारह सौ पचास लिखे, रुपया है तो रुपया, का मीन्स गुणा और पैंसठ और प्रतिशत का मतलब होता है बटा में सौ, तो ये सौ लिख दिए। अब देखिए एक जीरो ऊपर और एक जीरो नीचे, ये कट गया। अब देखिए पैंसठ है ऊपर में और नीचे में है दस, काट दीजिए पाँच से, तेरह पच्चे पैंसठ, ठीक है, और पाँच दूनी दस। अब ये नहीं कटेगा तो यहाँ पर क्या करेंगे, एक सौ पच्चीस रुपया और ये गुणा में बच गया इधर तेरह, है ना, और बटा में दो, तो इसको गुणा कर लीजिए। एक सौ पच्चीस का गुणा करेंगे तेरह में तो ये हो जाएगा एक हज़ार छः सौ पच्चीस और बटा में दो। अब एक हज़ार छः सौ पच्चीस में भाग देंगे दो से तो ये कितना हो जाएगा, चलिए भाग देते हैं, दो अठी सोलह कट गया, दो एकम दो, अब यहाँ पर पाँच है तो दो दूनी चार, एक चला गया उसमें दशमलव लगा दिए और फिर दस हो गया, दो पच्चे दस, यानी कि आठ सौ बारह दशमलव पाँच रुपया। ये हो गया इसका आंसर। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको प्रतिशत निकालने के लिए अच्छे से समझ में आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हों तो चैनल को Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।